Hello everyone, welcome to class 24। So guys, जैसा कि आपको मालूम है डेली मॉर्निंग में 8 बजे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग 30-40 मिनट के लिए इंडिया के सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है जो कि कवर करते हैं। आज सो सॉरी क्लास थोड़ी लेट हो गई, आ, काफी लेट हो गई, आठ बज के बीस मिनट है जो कि हो गए और अपन 8 बजे या 8:05 तक अपनी क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। तो first of all so sorry, problem ये थी कि 2 दिन के न्यूज़पेपर कवर करने थे, 8 अखबार है जो कि पढ़ने थे, सुबह ही स्टार्ट करें। कल तो तबीयत भी इतनी सही नहीं थी, साथ में टाइम भी नहीं मिल पाया कि कल के न्यूज़पेपर कल कवर हो जाए, तो आज सुबह ही उठ के सारे के सारे न्यूज़पेपर है जो कि कवर करें। तो 8 न्यूज़पेपर पढ़ के सब कुछ बनाने में, करने में, कुछ भी आपकी इंपॉर्टेंट न्यूज़ ना छूटे वो मेक श्योर करने में आठ बज के बीस मिनट है जो कि हो गए। ठीक है, तो होपफुली आप सब लोग बढ़िया होंगे। और आज सैटरडे है, सैटरडे के दिन हम लोग ट्वेल्थ और थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल कल का और आज का न्यूज़पेपर है जो कि हम लोग कवर करने वाले हैं। ऑलराइट, होपफुली आपको किसी भी तरीके से कोई भी एग्जाम में दिक्कत नहीं आएगी अगर आप रेगुलर इस सेशन को ज्वाइन कर रहे हैं तो। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग देखें तो आज के टोटल आर्टिकल अगर हम लोग देखेंगे तो 9 आर्टिकल आपको द हिंदू में मिलेंगे क्योंकि 2 दिन का न्यूज़पेपर है। 4 आर्टिकल आपको pib पीआरएस में मिलेंगे और उतने ही आर्टिकल आपको जनसत्ता, साथ में आपका pib और साथ में टाइम्स ऑफ इंडिया, इन सब के अंदर मिलाकर है जो कि मिलने वाले हैं। ऑलराइट, चलो आगे बात करते हैं। और अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो क्लास 24 पे मिल जाएगी, साथ में पीडीएफ के अलावा आपको 10 क्वेश्चन का क्विज भी मिल जाएगा। कल संडे है ना, कल सुबह 9 बजे भी हम लोग क्लास करेंगे जहां पे मैं आपको पिछले वीक के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना वो हम लोग सब कवर करने वाले हैं। और मेरा बैच करंट अफेयर और जीके का ऑलरेडी चल रहा है क्लास 24 के ऊपर, वहां पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। सभी एग्जाम के लिए मैंने करंट अफेयर बैच है जो कि आपके लिए लॉन्च कर रखा है और जीके का बैच भी आपके लिए अवेलेबल है। ऑलराइट, चलिए आज का कोट ऑफ the day देखते हैं। The very thing that hold you down are going to lift you up. देखो, जो चीजें आज आपको सबसे बुरा फील करवा रही है ना, और जो सबसे आपको लगता है ना सबसे डाउन आप उन वजह से हो, यही चीजें जो कि आपको जिंदगी में आगे लेके जाएगी। जब मैं मेरी जिंदगी का फेलियर वाला टाइम देखता हूं, यकीन मानिए सक्सेस का टाइम जो है वो उसी वजह से आता है। Because उस ड्यूरेशन में जो आप चीजें सीखते हो ना, जो दुनियादारी आप सीखते हो ना, वो दुनियादारी आपको इस दुनिया में कोई भी किताब या कोई भी स्कूल या कोई भी कॉलेज है जो कि नहीं सिखा सकता। कोई भी डिग्री के माध्यम से आपको वो सब सीखने को नहीं मिलता जो आपको अपने फेलियर के टाइम पे, बुरे दिनों के टाइम पे, जब आप बहुत ज्यादा डीमोटिवेटेड फील कर रहे होते हो, आपको लगता है कि यार बस मुझसे तो कुछ होगा नहीं, मैं पास नहीं हो पा रहा, कुछ कर नहीं पा रहा, उसी टाइम पे आपको दुनिया की सही समझ आना स्टार्ट होती है, लोगों की परख करना स्टार्ट होती है।
और ये फेज जिंदगी भर चलता है। लोग आपकी जिंदगी में आपको लगता है कि आप परफेक्ट हो गए हो आज, आज से पांच साल बाद आपको पता लगेगा कि आज आप सोचते हो जो करते हो ना वो भी शायद उतनी मेच्योरिटी नहीं है। तो हमेशा लर्निंग होती रहती है और यही वक्त है जो कि आज आपको फ्यूचर के लिए प्रिपेयर करेगा। तो देयर इज नो फेलियर, कोई फेलियर नाम की चीज नहीं होती है। बस कभी कभार एग्जाम निकलता है, कभी बिल्कुल नहीं निकलता है, थोड़ा सा टाइम है जो कि आपको देना होता है। तो जो चीजें आज आपको बहुत बुरा फील करवा रही है, यकीन मानिए यही चीजें हैं जो कि आपको आने वाले टाइम पे भी बहुत अच्छा फील करवाने वाली है। ठीक है, आगे बात करते हैं कल के न्यूज़पेपर की। तो कल के संडे, कल का, कल फ्राइडे था ना, ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल। तो कल के न्यूज़पेपर की अगर मैं बात करूं, चर्चा करूं, तो सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट था, यहाँ पे एडीबी के द्वारा एशियन डेवलपमेंट बैंक ने प्रोजेक्ट किया था कि जो भारत की जीडीपी ग्रोथ है वो सात परसेंट है जो कि इस साल रहने वाली है। अगर मैं एडीबी हो, चाहे फिर वो फिंच हो, मूडी हो, एसएनपी हो, ओईसीडी हो, आरबीआई हो, एसबीआई हो, जितने भी रेटिंग एजेंसी निकालते हैं सबने ही छह से सात परसेंट के आसपास की ऑन एन एवरेज ग्रोथ है जो कि भारत के दो हज़ार पच्चीस तक की ऑलरेडी बता रखी है। इसके बारे में चर्चा करेंगे। यहाँ पे जामा मस्जिद दिल्ली की फोटो है, है ना, ईद थी ना, उसका फोटो है। यहाँ पे कंट्रोवर्शियल यूएस के एक फुटबॉलर और एक्टर थे, उनकी डेथ हो गई, उसके बारे में बताया। सिम्पसन, एप्पल ने चेंज कर दिया हैकिंग अलर्ट। पहले तो आपको मालूम है ना कि आ, कोई भी गवर्नमेंट जब आपको एक बार एप्पल ने मैसेज दिया था अपने सारे यूजर्स को, स्पेशली जो हाई लेवल यूजर्स हैं उनके, जो पॉलिटिशियंस हैं या फिर जो अपोजिशन लीडर्स हैं या फिर जर्नलिस्ट हैं, है ना, उन सभी को कि गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड अटैक है जो कि आपके फोन के ऊपर हो रहा है हैक करने के वजह लिए। अब इंडिया के प्रेशर में आके एप्पल ने उसकी जो वर्ड है ना, वर्डिंग गवर्नमेंट वो वाला वर्ड है जो कि हटा दिया है और एक जनरलाइज मैसेज है जो कि देना चालू कर दिया है। इनफैक्ट दुनिया के इक्यानवे कंट्रीज में एप्पल ने जो है ये मैसेज है जो कि जारी किया है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे बात करें तो इंडिया और चाइना के रिलेशनशिप को लेकर है। यहाँ पे एक सर्वे किया गया, C S D S D S Lokniti pre poll survey है द हिंदू के द्वारा। उसमें बताया गया कि भारत के अंदर आज भी लोग जो है ना वो प्लूरलिटी को ही सपोर्ट करते हैं, यानी कि मतलब हम चाहते हैं कि सारे के सारे लोग जो है वो मिलकर रहें हमारे देश में। ऑब्वियसली यार देखो, हमारा एक ऐसा कंट्री है ना जिसके ऊपर तीन सौ साल मुगल राज कर गए, दो सौ तीन सौ साल, उससे पहले दिल्ली सल्तनत के लोग राज कर गए, कई बार ग्रीक भी थोड़े बहुत आए उन्होंने भी राज किया, ब्रिटिशर्स ने राज किया, लेकिन भारत की एकता और अखंडता को कभी कोई तोड़ नहीं पाया। आज भी जब सर्वे किया गया तो अस्सी परसेंट, सेवेंटी नाइन परसेंट लोगों ने यही बिलीव किया कि India belongs to citizen of all equal religions. सभी रिलीजन, सभी पंथ के लिए जो है वो भारत देश है जो कि बना हुआ है, सभी यहाँ पे मिलकर है जो कि रहने चाहिए। तो ये सर्वे के अंदर बताया गया। तो जितने भी कोशिश करी गई सोशल मीडिया के थ्रू, बाकी सब चीजों के थ्रू, लेकिन उसका इंपैक्ट पांच दस परसेंट तो डेफिनेटली लोग व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के बन जाते हैं, लेकिन मेजरली इंडियन जो है वो जेनेटिकली कभी भी हेट्रेट वाले हो ही नहीं सकते। तो वही चीजें जो कि यहाँ पे बताई गई है। ओके, यहाँ पे अमित शाह जी का स्टेटमेंट है, यहाँ पे बीजेपी लीडर को लेकर है, यहाँ पे एयरफोर्स को लेकर स्टेटमेंट है। तो ये आपका पूरा फ्रंट पेज है। हमारे लिए जो जरूरी है यहाँ पे वो है एडीबी वाली न्यूज। तो एडीबी ने पिछले कुछ सालों की जो फोरकास्टिंग कर रखी है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, जिसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस के अंदर है। तो अगर आप देखोगे तो ये ग्रोथ फोरकास्टिंग है, समझ गए। तो अभी पिछले कुछ सालों के अंदर ये देखो, ये 2024 की बात कर रहे हैं अगर आप लोग इस फाइनेंशियल ईयर की, तो 7.6, इस आने वाले साल की 7% और उसके बाद में 7.2%। तो इस साल की तो 7% का प्रोजेक्शन किया है, पिछले वाला 7.6 किया है, और उसके बाद दो फाइनेंशियल ईयर 2026 की बात करें तो वो 7.2% है जो कि बताया है। ओके, तो काफी अच्छी ग्रोथ है, 7% is a very nice growth आज के टाइम पे, जहां पे दुनिया के अंदर अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा है, है ना। इंडियन स्टॉक मार्केट भी आप देख रहे होंगे वो भी गोली की तरह ऊपर जा रहा है, 75,000 है जो कि पहुंच चुका है, अभी थोड़ा सा कल नीचे आया, सेवेंटी फोर सम, दो सौ चालीस, seventy four thousand two hundred and fifty के आसपास पहुंचा है। तो इंडिया की जो रोबोस्ट इकोनॉमी है उसका मेजर कारण जो है हमारे यहाँ पे कंजप्शन, डिमांड एंड सप्लाई, उसके अलावा यूएस के अंदर भी इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, है ना, तो वो भी एक कारण रहा। बाहर से लोग इन्वेस्टमेंट इंडिया के अंदर कर रहे हैं because of the US के फेड रेट जो है वो काफी वेरी कर रही है और वो बढ़ रही है, उसके वजह से भी हमारे यहाँ पे थोड़ा बहुत बाहर का पैसा आया, काफी मॉरिशस से भी काफी लोगों ने इन्वेस्टमेंट है जो कि किया। तो डोमेस्टिक कंजप्शन ज्यादा है, लोग 40% ज्यादा इन्वेस्ट है जो कि इंडिया से लोग कर रहे हैं, है ना। जो भी आज के टाइम पे जॉब कर रहा है वो कहीं ना कहीं स्टॉक मार्केट में जो है वो आज के टाइम पे इन्वेस्ट कर रहा है। तो ये सब एक डोमेस्टिक कारण रहे। इसके अलावा चाइना को लेकर अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा है, वॉर को लेकर बहुत ज्यादा है, स्टेबिलिटी जो है वो हमारे कंट्री में ज्यादा बेहतर है। अगर दुनिया में 40 ज्यादा देशों के अंदर इस बार इलेक्शन होने वाले हैं 2024 में, अगर इंडिया उन कंट्री में से है जहां पे कोई भी पार्टी जीते हमेशा स्टेबिलिटी रहेगी 5 साल पॉलिटिकल पार्टीज की, समझ गए। और पॉलिसी जो है वो सेम ही है जो कि ऑलमोस्ट रहने वाली है आने वाले दिनों में भी। तो ये सब चीजों की वजह से भारत की फोरकास्टिंग जो है एक बेहतर तरीके से है। ऑलराइट, चलिए इसके अलावा अगर आप देखोगे तो एडीबी 1966 में बनाया गया, 68 कंट्रीज है जो कि इसके मेंबर है और असाकावा जो है इसके डायरेक्टर जनरल है। हमेशा एडीबी के जो director general right from the beginning Japanese ही बने हैं और आज भी जापानीज ही है। तो दुनिया में ये सारे कंट्रीज हैं, ग्रीन वाले एशिया पैसिफिक बेल्ट के कंट्रीज हैं जो कि इसके मेंबर हैं और ये आउटसाइड एशिया के मेंबर्स हैं। अगर मैं लार्जेस्ट बोरोइंग की बात करूं तो सबसे ज्यादा बोरो जो है वो 17 बिलियन डॉलर चाइना ने किया हुआ है, इंडिया ने 16.1 बिलियन डॉलर किया हुआ है, उसके बाद पाकिस्तान है। तो ये तीन कंट्री ने मैक्सिमम बोरोइंग है जो कि करी है, 16% चाइना, 15% हम, 10% पाकिस्तान के द्वारा बोरोइंग। ये 2018 का डाटा है। ऑलराइट, अगर मैं वोटिंग परसेंटेज की बात करूं तो सबसे ज्यादा वोटिंग परसेंटेज आज के टाइम पे जापान और यूएसए के बाद में है, उसके बाद चाइना और उसके बाद में हमारे पास वोटिंग परसेंटेज है। ओके, तो ये ओईसीडी का है।
फोरकास्टिंग, तो उसका भी अगर ग्लोबल फोरकास्टिंग देखोगे तो 2024 की तो इन्होंने 6% के आसपास बता रखी है, लेकिन ये भी थोड़ी फ्लक्चुएट होगी। अब जब नेक्स्ट इनकी आएगी तो ये भी साढ़े छह सात परसेंट तक है जो कि आ जाएंगे। ऑलराइट, इसके अलावा वर्ल्ड की ग्रोथ देखोगे ढाई से तीन परसेंट है। यूरो एरिया का तो माइनस में या फिर एक या दो ही चलता है, अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज का ऑलरेडी डेवलप हो चुका है। चाइना का जो है वो चार से पांच परसेंट के आसपास है जो कि बताया गया है। ठीक है, आगे बात करते हैं पेज नंबर आठ। यहाँ पे जो हमारे लिए डिस्कशन पॉइंट है वो कैंस फिल्म फेस्टिवल को लेकर है। आपको मालूम होगा कि फ्रांस के अंदर एक, एक सिटी है कैंस नाम की, तो वहां पे एक बहुत ही फेमस जो है वो फिल्म फेस्टिवल होता है जिसको कांस फिल्म फेस्टिवल कहते हैं। अब हमारी 40 साल बाद कोई मूवी है जो कि उनके मेजर अवार्ड के लिए फाइट करने वाली है, तो इंडियन फिल्म मेकर है पायल कपाडिया। ये पायल कपाडिया है, इनकी मूवी है all we imagine as light. ध्यान रखिएगा इस मूवी का नाम आपके पेपर में आएगा, all we imagine as light. Okay, तो ये फर्स्ट इंडियन मूवी बन चुकी है जो 40 सालों के अंदर फीचर करेगी प्रेस्टिजियस कंपटीशन, जो कि इनका एक सेक्शन है, है ना, फेस्टिवल का मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉप प्राइज है ना यहाँ पे पैल्म डियोर, तो पाम डियोर इनका मोस्ट इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ा अवार्ड कैटेगरी अवार्ड है जो कि माना जाता है। इसके अंदर इंडियन फिल्म जो है वो 40 सालों के बाद में कोई फाइट करने वाली है। इससे पहले 1983 के अंदर जो है एक थी खरीज करके, है ना, मृणाल सेन की ये मूवी थी खरीज करके, उस मूवी ने इसके अंदर कॉम्पीट है जो कि किया था। अब दो हजार फाइनली 2024 के अंदर जाके 40 साल बाद में इसके अंदर कंपीट करने वाले। इसके अलावा और भी कुछ कैटेगरी इसके अंदर, जैसे कि हमारी एक संतोष करके है वो भी यहाँ पे शोकेस करी जाएगी, कुछ मूवी और, और भी शोकेस करी जाएगी, लेकिन ये मूवी जो है सबसे टॉप अवार्ड के अंदर है जो कि पार्टिसिपेट कर रही है। इस मूवी के अंदर जो नैरेटिव्स है उसमें एक नर्स है, आ, उनको एक अनएक्सपेक्टेड गिफ्ट मिलता है, उनकी डॉटर है, रूममेट है, तो एक नर्स और एक मेडिकल बैकग्राउंड के आसपास है जो कि इस मूवी को बनाया गया है। तो आप देख सकते हो 1946 में इसकी शुरुआत हुई थी इस अवार्ड की। जब इसका अवार्ड की शुरुआत हुई तब इसका नाम इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल था, बाद में इसको कैन फिल्म फेस्टिवल किया गया। और ये जो पाम डियोर है ना, ये सबसे बड़ा अवार्ड है जो कि माना जाता है। जितने भी अवार्ड के नाम है ये सारे के सारे फ्रेंच के नेम है, तो इसलिए काफी डिफिकल्ट होता है याद करना, लेकिन एक अवार्ड का नाम तो कर ही सकते हो जो कि गोल्डन पाम के तौर पर जाना जाता है, सबसे बड़ा अवार्ड है। अलग अलग कैटेगरीज में बहुत सारे अवार्ड मिलते हैं। इंटरनेशनल क्रिटिक वीक है, प्राइज ऑफ द जूरी है, अगर पाम डॉग करके अवार्ड है, <clears throat> समझ गए, बहुत अलग अलग कैटेगरीज के अंदर अवार्ड है जो कि मिलते हैं। आगे बात करते हैं पेज नंबर 10। यहाँ पे बात करेंगे एक तो सरकारी नौकरी जो वेकेंट है अभी वो, और साइबर क्राइम को लेकर। तो अगर यहाँ पे इंटरेस्टिंगली देखोगे तो 14% सीटें जो है वो खाली पड़ी हुई है। अगर ड्राइवर और असिस्टेंट ड्राइवर की बात की जाए ऑल रेलवे जोन के अंदर, तो यहाँ पे हमारे बताया गया कि कंट्री के अंदर 18,000 से भी ज्यादा नियर बाय पौने उन्नीस हजार के आसपास पोजीशन जो है वो 1 मार्च तक खाली पड़ी थी। लेकिन अभी तक कोई ज्वाइनिंग, अभी तक कोई प्रॉपर तरीके से पेपर करवाना, लोकसभा का इलेक्शन आ गया है, सब कुछ हो गया है, अब ये महोत्सव चलेगा दो तीन महीने, फिर वे पेपर अटक जाएंगे। तो ये सारे के सारी कहानी बताई गई। तो ये एक आरटीआई है जो कि किसी ने लगाई थी। तो out of 1.27 lakh sanction post, सवा लाख टोटल पोस्ट है ड्राइवर और असिस्टेंट ड्राइवर्स की, उसमें से अट्ठारह हजार सात सौ पिछहत्तर वैकेंसी जो है वो खाली पड़ी हुई है। ओके, और भी बहुत डिपार्टमेंट में खाली पड़ी हुई है, बहुत सारे, ऑलमोस्ट ऐसा कोई डिपार्टमेंट नहीं है सरकारी जहां पे पोजीशन, वहां पे पोस्ट खाली नहीं पड़ी हो दस बीस परसेंट। लेकिन पता नहीं पोस्ट खाली होती है लेकिन उसको ज्वाइन करवाने में सरकार को इतना जोर क्यों आता है, कौन से उनके घर के पैसे लग रहे हैं यार। और कर्मचारी सरकारी तो उन्हें बहुत जरूरी है, नहीं होंगे तो कैसे एक सिस्टम क्रिएट होगा, कैसे काम होंगे, कैसे टाइम के ऊपर लोगों की प्रॉब्लम रिजॉल्व होगी। हम लोग बोलते हैं कि सरकारी काम है यार बहुत रो रो के होते हैं, अरे उसका मेजर कारण ये भी है कि रिक्रूटमेंट तो करो, टाइम पे रिक्रूटमेंट होगा, लोग होंगे, टेक्नोलॉजी होगी, तो लोगों के काम होंगे सरकारी टाइम पे, and that is good for the country. अब अच्छी बात है ना वो। अब अगर दो लोग हैं और फिर काम ज्यादा है तो फिर कौन ही करने वाले बाहर, फिर तो वही कोर्ट कचहरी वाली बात हो जाएगी। थोड़े से जज है और फिर उनके ऊपर लाखों केस पटक दोगे तो उनको लगता है सॉल्व तो होने नहीं है, अब करके भी क्या फायदा है, चलो भाई पांच बज गए अपने तो उठो, वो वाली कहानी हो जाती है। चलिए आगे बात करते हैं वर्ल्ड साइबर क्राइम इंडेक्स को लेकर। तो एक स्टडी पब्लिश करी गई, उसके अंदर रशिया ने टॉप किया है पूरी दुनिया में साइबर, साइबर क्राइम को लेकर, जहां पे सबसे ज्यादा फ्रॉड होते हैं। लोग जो है वो लोगों से अलग अलग तरीके से पैसे हैं जो कि ले लिए जाते हैं और उनके बाद उनको कुछ भी अवेलेबल नहीं होता। दुनिया में बहुत सारे तरीके होते हैं साइबर क्राइम करने के। एक मालवेयर्स होते हैं, एक ये सॉफ्टवेयर है रैंसमवेयर टाइप के जो कि आपके डैमेज करते हैं कंप्यूटर को, कंट्रोल करते हैं। एक फिशिंग होते हैं जो कि फेक ऑफिशियल मेल्स होते हैं जिसपे आप क्लिक करके अपना पासवर्ड डालते हो और आपके हैक हो जाता है कंप्यूटर। उसके अलावा man in the middle attack, तो वेब सर्वर और कंप्यूटर के बीच में हैकर अपने आप को प्लेस कर लेते हैं और आपके कंप्यूटर को हैक कर लेते हैं। एक क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग भी होती है, एक मैलिशियस कोड है जो कि किसी वेबसाइट में डाल दिया जाता है, उस वेबसाइट में जब आप जाते हो तो आप उसका टारगेट है जो कि बन जाते हो, समझ गए। तो कई अलग अलग प्रकार के साइबर अटैक है जो कि होते हैं। दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार उन्नीस के अंदर अगर आप देखोगे दो ट्रिलियन, मतलब दो हज़ार चौबीस चल रहा है, ऑलमोस्ट आप मान के चलो पूरी दुनिया को ढाई से तीन ट्रिलियन का नुकसान है जो कि होता है साइबर अटैक की वजह से। जितनी भारत की जीडीपी है उतना ही नुकसान पूरी दुनिया को होता है साइबर अटैक की वजह से। तो दुनिया में खैर मतलब हमारे यहाँ पे तो बहुत छोटे कॉस्ट के साइबर अटैक्स होते हैं, लेकिन जहाँ पे यूरो है, पाउंड है, डॉलर है, वहां पे तो भयंकर ही भयंकर लेवल के ऊपर। और कई कंट्रीज ने इसकी वजह से जो है वहां पे इंश्योरेंस पॉलिसीज भी कर रखी है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ऑस्ट्रेलिया के अंदर अगर मान लीजिए आपने, आपको किसी ने फेक, आप कुछ भी आपके ऊपर, आ, आपको किसी ने ठग लिया, कुछ भी कॉल करके, कुछ भी करके, कैसे भी करके, तो और आपके नुकसान हो गया, तो आप क्या करोगे, सीधे बैंक को फोन करोगे। बैंक वाला आपको आपका जो फ्रॉड वाला पैसा जो आपके चला गया वो आपको पहले देगा आपके अकाउंट के अंदर। फिर बैंक और वो जो केस है जिसने किया है, बैंक उससे केस लड़ेगा। मतलब सोचिए कितनी बड़ी बात है। <laughs> ओके, तो लोगों का पैसा जो है वो सेफ हो जाता है because taxes ज्यादा होते हैं उनके और साथ में इंश्योरेंस भी होता है हर किसी आदमी का, जो कि ऑटोमेटिकली ही होता है, कंपलसरी इंश्योरेंस होता है। तो उसके अंदर कोई आप ऐसा नहीं कि आपका मन करे तो करवाओगे नहीं करवाओगे। जो भी लोग जॉब कर रहे हैं सभी लोग ऑनलाइन कनेक्टेड है, तो सबका ही सैलरी में से डिडक्शन हो जाता है, तो उसका बेनिफिट भी उनको मिल जाता है। तो कोई भी साइबर फ्रॉड हुआ, कितने भी रुपए का होगा, तो उनके अकाउंट में तुरंत जो है वो बैंक के द्वारा पैसा डाल दिया जाएगा, फिर बैंक अपने हिसाब से उसको डील करेगा। ठीक है, हमारे यहाँ तो वन मैन आर्मी है, हर चीज से खुद को ही डील करना है। <laughs> बैंक बोलेगा हमें क्या लेना देना है, पुलिस वाले बोलेंगे अरे यार दुनिया में इतने बड़े बड़े केस है, तू अपना केस लेके आ रहा है पांच हजार रुपए का, कोई बात नहीं, हो जाता है तो <laughs> किसी के। तो हमारे यहाँ पे तो अलग अलग फ्रंट पे लड़ना पड़ता है चीजों को लेकर सिस्टम के अंदर, तब जाके कोई रिकवरी है जो कि होती है। तो रिकवरी में हम लोग बड़े तेज तर्रार हो जाते हैं बचपन से ही। <laughs> ओके चलिए, तो कई प्रकार के जो साइबर अटैक्स है उसके अंदर एक मालवेयर होता है। मालवेयर के अंदर कई प्रकार के सॉफ्टवेयर आते हैं, जैसे कि रैंसमवेयर है जो कि आपसे वसूली करता है। रैंसमवेयर का मतलब ही वसूली भाई है, है ना। एक वायरसेस होते हैं, वॉर्म्स होते हैं, स्पाईवेयर होते हैं। सोशल इंजीनियरिंग में फिशिंग, बेटिंग ये सब होता है। कई सारे बोट्स होते हैं, है ना। फिजिकल साइबर अटैकिंग होती है यूएसबी ड्राइव के साथ में, आपके कॉमन इंटरनेट काम में लेने को लेकर। और मेजरली आज के टाइम पे अगर आप देखोगे तो मुंबई थाने में दस घंटे ब्लैकआउट हो गया, पावर के अंदर, पावर सेक्टर में किसी ने अटैक कर दिया। एविएशन में एयर डेटा का जो सर्विस था वो टारगेट कर दिया, साढ़े चार मिलियन कस्टमर का डाटा चुरा लिया। अभी बोट करके कंपनी है उसका पूरा डाटा चुरा लिया किसी ने, है ना। इसके अलावा बैंकिंग के अंदर इंडियन बैंक्स ढाई सौ सक्सेसफुल डाटा ब्रीच हुए थे। डिजास्टर मैनेजमेंट के अंदर, ऑयल एंड एनर्जी, टेलीकॉम, हर जगह पे अगर आप देखोगे हर सेक्टर के अंदर ये रिसेंट अटैक है जो कि भारत के साइबर सिक्योरिटीज के ऊपर करे गए हैं। अगर डिजिटल स्पेस में कहां पर कितने केसेस पर मिलियन हुए हैं, तो अगर आप देखोगे मैक्सिमम केसेस जो है वो आपको यूपी में, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, उसके अलावा आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, आसाम, इन राज्यों के अंदर आपको मैक्सिमम केसेस देखने को मिलेंगे, है ना। लद्दाख एंड जे के इसमें सेफ है क्योंकि इंटरनेट की स्पीड भी बहुत कम है, तो इस वजह से सेफ है, ज्यादा चांसेस बनते भी नहीं है। ओके, लद्दाख की पॉपुलेशन बहुत कम है, इसकी वजह से number of per million population में केसेस कम है। बाकी देखोगे आप तो लीस्ट वाले में नॉर्दर्न स्टेट है और सेंट्रल है और सदर्न स्टेट्स है। ऑलराइट, तो सबसे ज्यादा जो है वो केसेस उत्तर प्रदेश, कर्नाटका और महाराष्ट्र के अंदर है जो कि रजिस्टर होते हैं। पचास हजार के आसपास तो रजिस्टर्ड केस है, मतलब ये पचास हजार के आसपास, और इससे भी बहुत ज्यादा केस है लोग रजिस्टर करवाते ही नहीं है एक्चुअली के अंदर। आगे बात करते हैं पेज नंबर पंद्रह, यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों किसको लेकर, पहली बार नॉन अमेरिकन कोई जो है वो चांद पे जाने वाला है। आपको मालूम है ये बात कि आज तक चांद पे अमेरिकन के अलावा कोई भी नहीं गया, है ना। अपोलो मिशन जो किया था अमेरिका ने नाइनटीन सिक्सटी नाइन से लेकर सेवेंटी टू के बीच में, तो बारह अमेरिकन टोटल है जिनको जो कि चांद के ऊपर अपना कदम रख के आए थे।
है ना। हम नीचे से चंदा मामा चंदा मामा कर रहे हैं, वो ऊपर कदम रख के बढ़िया आराम से वहां पे पार्टी वार्टी करके लौट के आ गए थे। तो आज तक कभी कोई और गया ही नहीं। हालांकि रशियन पहले पहुंच जाते हैं, लेकिन रशियंस ने फिर अपने डिग्निटी के ऊपर ले लिया कि अगर पहले नहीं तो फिर हम जाते ही नहीं। <laughs> तब की पहले जाने का चांस उनका था। सबसे पहले सैटेलाइट रशियंस यूएसआर ने लॉन्च करी। स्पेस टेक्नोलॉजी के अंदर यूएसआर रशिया जो है वो हमेशा से बहुत आगे रहा है, लेकिन अमेरिकन वही है कि नंबर वन के अंदर अमेरिकन आगे रह जाते हैं। तो हालांकि उसके ऊपर काफी कंट्रोवर्शियल थ्योरी भी है आर्मस्ट्रॉन्ग वाले के ऊपर, लेकिन ठीक है, कंट्रोवर्शियल थ्योरी तो हर चीज के ऊपर बनती है। लेकिन आ, इतने सफिशिएंट एविडेंसेस प्रूफ है कि बारह लोग गए थे, वो भी एक भी नहीं गया। चलो पहला नहीं मानोगे तो दूसरा तो मानना ही पड़ेगा। तो टोटल मिला के ये था। तो इनका जो अपोलो मिशन था, अब उसके बाद पचास साल बाद ये वापस से जो है ये मिशन है जो कि लेके आ रहे हैं, आर्टेमिस थ्री मिशन है जो कि ये लॉन्च कर रहे हैं, जिसमें एक जापानीज है जो कि मून के ऊपर कदम रखने वाला है। इनका मिशन क्या है कि भाई पहले अर्थ से मून पे जाओ, फिर मून से मार्स पे जाओ। पहले मून को कॉलोनाइज करो, इसको मिड मिडवे बना लो। जब जैसे कि जयपुर दिल्ली के बीच में बहरोड करके एक मिडवे आता है फिफ्टी परसेंट एरिया में, जहां पे आप चाय पानी करते हो, चाय पानी पीते हो, ब्रेक लेते हो। उसी तरीके से पहले ये ब्रेक लेंगे मून के ऊपर, और अभी तो खैर मून का मिशन ही है, लेकिन आने वाले दिनों के अंदर इसको ये मिडवे बना देंगे और फिर ये आगे लॉन्च करेंगे अपने आप को मार्स के ऊपर। फिर मार्स के ऊपर कॉलोनी बसाने की कोशिश करी जाएगी। <laughs> बड़ी इंटरेस्टिंग बात है ना, जो एक सुंदर सी अर्थ है उसका ध्यान नहीं रखते हुए हम दूसरे प्लेनेट के ऊपर रहने की कोशिश कर रहे हैं, जहां पे एग्जिस्टेंस की बहुत ही मुश्किल है, जहां पे एग्जिस्टेंस। चलो ठीक है, तो लकी जापानीज एस्ट्रोनॉट जो है वो फर्स्ट नॉन अमेरिकन बनेंगे जो कि मून के ऊपर कदम रखेंगे। तो बाइडन ने रिसेंटली अनाउंस किया है। अब एक किशिदा और बाइडन के बीच में मुलाकात हुई, उसी के बीच में ये अनाउंसमेंट भी जो है वो किया गया है। ठीक है, अपोलो प्रोग्राम के अंदर बारह अमेरिकन ने मून वॉक है जो कि किया था, उसके बाद सेवेंटी टू के बाद में किसी ने भी नहीं किया। तो दो हज़ार छब्बीस में ये लोग प्लान है जो कि कर रहे हैं। चाइना ने भी साथ में स्टेटमेंट दे दिया है कि दो हज़ार तीस तक वो भी जो है लोगों को मून तक पहुंचा देगा। हम भी दोस्तों दो हज़ार चालीस तक जो है वो हमारे लोगों को मून के ऊपर ले जाने पे तत्पर है, उससे पहले भी जो है हम लोग ये कर सकते हैं। तो ये आर्टेमिस आर्टेमिस वन मिशन था, अनक्रूड इंटीग्रेटेड इन्होंने एक फ्लाइट टेस्ट किया था, इसके अंदर कोई इंसान नहीं था, अनक्रू था। तो इसको कैसे भेजा, सामान भेजा, कैसे वहां पे ट्रांसपोर्टेशन किया गया, उसको लेकर इन्होंने टेस्टिंग करी, सक्सेसफुल हो गई। उसके बाद आर्टेमिस थ्री जो है वो अब ये लोग लॉन्च कर रहे हैं, है ना। कैनेडी स्पेस सेंटर से एक ओरियन करके एस एल एस और ओरियन, ये स्पेसक्राफ्ट है जो कि ये लोग यूज करने वाले हैं। और ठीक है, इस तरीके से वहां से पहले लॉन्च करेंगे, पहले वहां पे सर्कुलेशन होगा, इस तरीके से फिर मून पे आएगा और आने वाले टाइम के अंदर ये बाकी जगह के ऊपर भी पहुंच जाएंगे। और ये तो खैर अर्थ के ऊपर वापस से डिसेंट दिखाया गया है। ठीक है, अगर मैं स्पेस एक्सप्लोरेशन दो हज़ार चौबीस की बात करूं तो जापान जो है वो फोबोस करके मिशन को और एक्सटेंड कर रहा है। S I S international space station नया लॉन्च होने वाला है, कई देशों ने कर भी दिया है। मून के ऊपर मिशन चल ही रहे और मार्स जो है ये भी दूरी के ऊपर नहीं है, इस बार मार्स के ऊपर भी मिशन है जो कि काफी सारे भेजे जाएंगे। ऑलराइट, अरीन सिक्स करके यूरोप भी जो है वो कुछ एक नए प्रोग्राम से जो कि लॉन्च कर रहा है। मून मिशन की बात करूं मैं, ह्यूमन की नहीं, नॉर्मल मून मिशन की बात करूं तो यूएसए ने लूना वन टू थ्री लॉन्च करे हुए सबसे पहले। यूएसए अपोलो करता है, अभी आर्टेमिस आ गया, जापान का हाइटन करके, चैंग करके चाइना के और हमारे चंद्रयान करके हैं। चलिए इंडियन एक्सप्रेस के बारे में बात करें तो ये शाहरुख खान है, मुंबई के अंदर सामने भीड़ देख सकते हो आप इनके फैन के फैंस की, outside his residence on the occasion of Eid. कितनी पब्लिक है यार, और ये पब्लिक क्या कुछ काम ही नहीं है पब्लिक को, सीधे घर के जा बाहर जाके एकदम भीड़ लगा के खड़े हो जाते हैं। चलो आगे बात करते हैं। यहाँ पे ये फ्रंट पेज है हमारे लिए, इस फ्रंट पेज पे कुछ भी खास ऐसा इंपॉर्टेंट वैसे नहीं है, है ना। हमारे लिए जो जरूरी है वो आज का द हिंदू न्यूज़पेपर है, जहां पे सबसे पहले तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि बीजेपी को इस इलेक्शन के अंदर एज है, लेकिन फाइट जो है वो काफी टफ है बिकॉज ऑफ द महंगाई इशू और साथ में अनएम्प्लॉयमेंट। तो ये दो मेजर कारण है। तो यहाँ पे choice of matter of choice की बात करें तो डायरेक्टली सवाल पूछा गया तो कई सारे चॉइस है जो कि लोगों ने यहाँ पे दिए हैं। सर्वे के अंदर 27% लोगों ने मोदी जी को वापस से पीएम बनाने के लिए बोला है, सत, नहीं 27% राहुल को और 48% मोदी को बैक है जो कि लोगों ने किया है। इस तरीके से नंबर है जो कि आया है, ठीक है। यहाँ पे एनआईए ने फाइनली जो है वो बेंगलुरु के अंदर जो रामेश्वरम कैफे में बम ब्लास्ट हुआ था, दो लोगों को जो है वो कोलकाता से अरेस्ट कर लिया, दो घंटे के अंदर ही पकड़े गए कोलकाता के अंदर। यहाँ पे अभी आपको मालूम है अर्दन पॉट्स होते हैं, हमारे मटकियां होती है जो कि गर्मियों में बहुत काम आती है, वो यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा मोदी जी का यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर के स्टेटहुड को लेकर स्टेटमेंट है, यहाँ पे इन्फ्लेशन को लेकर है। तो फ्रंट पेज पे ऐसा कुछ भी खास इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। इंपॉर्टेंट है पेज नंबर 11, यहाँ पे जो हम लोग चर्चा करने वाले हैं वो हम लोग कॉन्गो के बारे में बात करेंगे। तो इंडिया और कॉन्गो, कॉन्गो आपको मालूम ही है एक अफ्रीकन देश है, सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री है कॉन्गो। उनके साथ में हमने एक एमओयू साइन किया है कॉपर और कोबाल्ट को लेकर, दोनों एक क्रिटिकल मिनरल है, हमारे लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। तो India will tap Congo for critical mineral access, mostly copper and cobalt. तो ये एमओयू है जो कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के साथ में हमने रिसेंटली किया है। जो भी क्रिटिकल मिनरल है ना, उसके लिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जितने अफ्रीकन और साउथ अफ्रीकन कंट्रीज को टैप कर सके, एमओयू कर सके, वहां की कोई माइंस को लीज पे कर सके, काम कर सके, सो दैट हमारी कंट्री के अंदर क्रिटिकल मिनरल की कमी ना आए और हमें चाइना से इंपोर्ट है जो कि नहीं करवाना पड़े। अदरवाइज चाइना ने मोनोपोली कर रखी है आज के टाइम पे। ओके, अब चाइना ने तो अपनी रेट बढ़ाने के लिए बेचना भी मना कर दिया, बोला अभी तो हम देंगे भी नहीं। तो वो क्या होता है, अब स्केर्सिटी इतनी हो जाती है ना कि फिर उसकी प्राइसिंग बहुत ऊपर हो जाएगी। तो जो आप खरीद रहे थे पहले एक रुपए में, अब उसको पांच रुपए देने पड़ेंगे, तो डबल तरीके का नुकसान हो रहा है। तो इसलिए आपको पहले से अपना पूल बनाना बहुत जरूरी है, फील्डिंग बिठानी बहुत जरूरी है, ताकि जब आपकी बैटिंग आए तो आपके पास में कम स्कोर करने के लिए रन हो सके। तो वही वाली कहानी है यहाँ पे। तो लिथियम ब्लॉक को लेकर भी हमने अर्जेंटीना के अंदर काम किया था, हमने पढ़ा भी था उसके बारे में। और हम लोग अभी कॉपर और कोबाल्ट को लेकर जो है क्रिटिकल मिनरल इंडियन गवर्नमेंट जो है वो यूज कर रही है, पावर केबल में, विंड टर्बाइंस में, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में, सोलर पैनल में, सब जगह के ऊपर ये काम आते हैं। एनर्जी ट्रांजिशन के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, और कांगो जो है वो लार्जेस्ट सप्लायर है जो कि इसके अंदर माना जाता है। कांगो का मैप देखोगे तो ये कांगो का मैप है, सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री आप मान सकते हो। किन किनसासा इसकी कैपिटल है और क्रिश्चियनिटी 95 परसेंट, प्रेसिडेंट यहाँ पे फेलिक्स करके अभी प्राइम मिनिस्टर सामा करके, सामा, और कॉलोनाइज्ड हुए थे, है ना। बेल्जियन जो है इनको बेल्जियम से इंडिपेंडेंस है जो कि मिली थी 1960 के अंदर, बेल्जियम ने से ये आजाद हुए। और पहले इस कंट्री का नाम जायर भी था, आपने सुना है जायर, जंगलों के लिए बहुत फेमस था, जायर करके था। फिर जायर से कॉन्गो वॉर हुई 1997 के अंदर, फर्स्ट कॉन्गो वॉर हुई। उसके बाद में इन्होंने नया कॉन्स्टिट्यूशन 2006 के अंदर जो कि बनाया है। पॉपुलेशन जो है वो अच्छी खासी है, 11 करोड़ के आसपास की पॉपुलेशन है। जीडीपी पर कैपिटा कुछ खास नहीं है, बहुत ही कम है जीडीपी पर कैपिटा, दुनिया के लास्ट कुछ कंट्रीज में से है, इतना गरीब देश है। एक सौ नब्बेवें नंबर के ऊपर है पर कैपिटा इनकम है, पांच सौ छह सौ डॉलर पर पर्सन पर ईयर है, बहुत ज्यादा गरीबी है। और यहाँ पे कॉन्गो का खुद का फ्रैंक करेंसी है जो कि चलता है। नेक्स्ट बात करते हैं वेस्ट एशिया की, जहां पे अभी बहुत ज्यादा अनसर्टेनिटी है जो कि हो गई है। ईरान एक ऐसा कंट्री है जो कि आज के टाइम पे मतलब आ, हर कंट्री से पंगा ले रखा है आज, और इसराइल एक ऐसा कंट्री जो हर कंट्री के ऊपर आज के टाइम पे अटैक कर रहा है। जितने भी वेस्ट एशियन कंट्री है सब पे अटैक करने का जिम्मा जो है वो इसराइल ने ले लिया, ऐसा लग रहा है। इसी वजह से अभी क्या हुआ था, एक एम्बेसी इसराइल ईरान की जो एम्बेसी थी ना उसके ऊपर जो है वो अटैक कर दिया। ईरान का दिमाग खराब हो गया, ईरान ने बोल दिया हम भी इसराइल के ऊपर है जो कि अटैक करेंगे। अमेरिका ने फोन कर दिया सारे चाइना रशिया सबको, बोला कि समझाओ इनको, ईरान वीरान को समझाओ, ऐसी गलती ना करे, इसराइल पर अटैक करेगा इसराइल करेगा, फिर कहीं ना कहीं हमें भी जो है वो आना पड़ेगा, तो फिर तबाही मच जाएगी। तो समझाने के लिए है जो कि बोला है कि ईरान इस तरीके का काम ना करे। तो अभी रिसेंटली वेस्ट एशिया के अंदर बहुत ज्यादा युद्ध की स्थिति है जो कि बनी हुई है। ओके ठीक है, तो अभी क्या हुआ था कि एक अप्रैल को एयर स्ट्राइक है जो कि इसराइल के द्वारा करी गई थी सीरिया के अंदर है ना, एक ऑफिस है इनका कंसोलेट का, कंसोलेट एम्बेसी तो कैपिटल के अंदर होती है, वैसे क्या डेमेस्कस के अंदर ही था सीरिया के जो कैपिटल है, तो एक कॉन्सुलेट ऑफिस था, छोटा ऑफिस था, एम्बेसी तो नहीं था लेकिन कॉन्सुलेट ऑफिस था जो कि ईरान का था। इसके ऊपर एयर स्ट्राइक कर दी इसराइल ने और इनका जो रिवोल्यूशनरी गार्ड फोर्सेस का एक मेन लीडर था उसकी डेथ हो गई वहां पे। समझ गए, एक कमांडर लेवल का बंदा था क्वाड फोर्स का, उसकी वहां पे अटैक के अंदर डेथ हो गई। अब उसके बाद में ईरान जो है वो काफी गुस्सा हो गया और ईरान ने जो है वो सीधे धमकी दे दी है कि अब हम लोग ड्रोन अटैक करेंगे, लैंड अटैक करेंगे, एयरफोर्स के थ्रू करेंगे, नेवी क्या करेंगे वो नहीं बताया, लेकिन इसराइल ने पूरी तैयारी है जो कि कर ली है। सभी लोगों के जीपीएस बंद कर दिए, एयर डॉम के साथ में उनका जो एक और होता है सी डॉम करके, जिसमें वो आ, नेवल से भी कुछ अटैक होता है उससे भी अपने आप को बचा लेते हैं, वो भी एक्टिवेट कर दिया है। सारी सेना को एक्टिवेट कर दिया है, सबकी छुट्टियां रद्द कर दी है ईरान से युद्ध के अंदर।
ईरान, इसराइल का कहना है कि ईरान अगर अटैक करता है तो ईरान के साथ में भी वही होगा जो गाजा के साथ हुआ है, आज के टाइम पे पैलेस्टीन के साथ हुआ है। ईरान आज के टाइम पे सेंटर पॉइंट बन चुका है कई सारे देशों के क्रिटिसिज्म का, क्योंकि ऐसा मानना है लोगों का कि हमास, हुती, ओके, और ये इस्लामिक स्टेट, ये जितने भी टेररिस्ट ग्रुप है तीनों, उन तीनों को फंडिंग जो है वो ईरान ही कर रहा है, ताकि इस एरिया के अंदर किसी ना किसी तरीके से ईरान अपनी होल्डिंग है जो कि कर सके। और तीनों ही आज के टाइम पे मरते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि ना तो हुतीज के बस की बात हो रखी है, ना ही हमास की हो रखी है, और ना ही कोई क्वाड, ये बाकी जो फोर्सेस क्या बोलते हैं इस्लामिक स्टेट जो सीरिया के अंदर था वो भी ऑलमोस्ट खत्म सा है जो कि हो चुका है। तो यही पूरी स्थिति है जो कि यहाँ पे पूरे के पूरे आर्टिकल के अंदर है जो कि बताई गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गॉड फादर ऑफ मिलिटेंट्स है जो कि बताया गया है इनको, हमास, हुतीज, हिजबुल्लाह, इस्लामिक जिहाद, ये सारे के सारे के अंदर कॉमन क्या है कि सब जो है वो फंड किए जाते हैं ईरान के द्वारा। ऐसा स्टेटमेंट है जो कि आया है अमेरिका के द्वारा, ठीक है। सारे के सारे कंट्रीज ने अपने देश के लोगों को, हमने भी हमारे देश के जो लोग इसराइल और ईरान में रह रहे हैं उनको एडवाइजरी है जो कि जारी कर दी, सबको बोल दिया कि भाई ट्रैवल व्रैवल मत करो अभी के टाइम पे। अगर मैप देखोगे तो ये तो आपको देखने को मिलेगा इसराइल यहाँ पे है ना, ये सीरिया है, यहाँ पे अटैक किया था इन्होंने। और ईरान जो है ऐसे तो कहीं डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है, ओके, लेकिन इनके सीरिया के ऑफिस के अंदर अटैक हुआ है, इसलिए इराक है जो कि अभी इसराइल के ऊपर, ईरान है जो कि इसराइल के ऊपर अटैक करने की कोशिश कर रहा है। तो आज के टाइम पे इस पूरे रीजन के अंदर जो है ना वो बहुत अनसर्टेनिटी है इस वाले पूरे रीजन के अंदर। सऊदी अरेबिया भी सोचता होगा कि कहाँ फंस गए हम, ऊपर भी लड़ाइयां हो रही है, नीचे भी लड़ाइयां हो रही है, समझ गए। तो काफी अजीबोगरीब स्थिति है आज के टाइम पे जियोपॉलिटिकल में। वेस्ट एशिया वाला जो स्थिति है काफी खराब है, क्योंकि अगर आप देखोगे अफगानिस्तान में तो वैसे खराब है, है ना, ईरान में खराब है, इराक, सीरिया, इसराइल, ये सारे देशों के अंदर, इजिप्ट के अंदर हालत खराब है। तो ये पूरी बेल्ट से जो है इनकी स्थिति काफी खराब है। नेक्स्ट बात करते हैं, तो अगर आप देखोगे तो इसराइल ने तो ऑलरेडी तैयारी है जो कि पूरी तरीके से कर ली है। अभी इसराइल ने और भी कई देशों पे हमले करे, जैसे कि लेबनान में हमला किया हिजबुल्लाह के ठिकानों के ऊपर जो कि टेररिस्ट ग्रुप है। उसके अलावा यमन के अंदर तो हुती रिबेलियन को यूएस और यूके फाइट कर ही रहे हैं, कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस बना ली उन्होंने कई देशों के साथ में मिलकर। इराक और सीरिया पे हमले करे गए रिसेंटली, है ना, उनका एरबिल करके शहर है वहां पर करे गए। और इसके बाद में सीरिया में हमले हुए, इराक में हमले हुए, अरब सागर में हमले हुए। तो कई जगह पे मल्टीपल अटैक्स है जो कि अभी इसराइल, यूके, यूएस है जो कि ये मिलके कर रहे हैं स्टेबिलिटी के लिए, लेकिन स्टेबिलिटी आना छोड़ो मुश्किल ज्यादा हो रहा है। इंडियन एक्सप्रेस के बारे में बात करें तो फ्रंट पेज पे तो कुछ खास नहीं है, एक न्यूज हमारे लिए है, नया प्लेटफॉर्म है जो कि बिल्ड किया गया है ताकि लोगों को सब्सिडी मिल सके हॉर्टिकल्चर के अंदर। हॉर्टिकल्चर का पिछले पंद्रह, दस पंद्रह सालों के अंदर हमने काफी अच्छा प्रोडक्शन किया है। हॉर्टिकल्चर जो आपके वेजिटेबल्स है, फ्रूट्स है, इन सब के अंदर हमने काफी अच्छा, मतलब ये मान के चलो कि पहले हम 240 मिलियन टन प्रोडक्शन करते थे, ये 333 मिलियन टन का प्रोडक्शन है जो कि हमने 2020-21 तक जो है वो हमने बढ़ा दिया था।
अब इंडियन इकोनॉमी के अंदर आज के टाइम पे एग्रीकल्चर के अंदर जो है ना, हॉर्टिकल्चर का वन थर्ड के आसपास का कंट्रीब्यूशन है। तो सुरक्षा करके एक नया वेबसाइट है जो कि बनाया गया है। फुल फॉर्म है system for unified resource allocation knowledge and secure horticulture assistant. काफी लंबी चौड़ी फुल फॉर्म है, सुरक्षा नाम है इसका। आपको तो बस सुरक्षा सीडीपी सुरक्षा ध्यान रखो इतना ही। तो इस प्लेटफॉर्म पे क्या होगा कि जिसको जो चाहिए वो आप अपना रिक्वेस्ट करो, सीट चाहिए जो भी चाहिए। उसके अलावा फिर आपको एक ई क्या मिलेगा, रुपी का वाउचर मिलेगा। ई रुपी वाउचर है जो कि आपको मिलेगा एनपीसीआई के द्वारा। आप अपना सामान डिलीवर करो, इनवॉइस जो है उसके ऊपर अटैच करो, फोटो वोटो भेजो, वीडियो वीडियो भेजो। उसके बाद ई जो आपका रुपी है उसको आप कैश है जो कि बाद में करवा सकते हो, इस तरीके का। और जो भी उसके ऊपर सब्सिडी होगी वो डायरेक्टली किसान के अकाउंट में आ, या फिर जो ई रुपी वाउचर है उसके माध्यम से वो कैश है जो कि करवा सकता है। इस तरीके का प्लेटफॉर्म है जो कि बिल्ड किया गया है ट्रांसपेरेंसी को इंप्रूव करने के लिए, ठीक है। चलिए, तो अभी तक 8000 फार्मर्स है जो कि अपलोड कर चुके हैं अपनी चीजों को, है ना। Four banks, SBI, ICICI bank, Baroda और एचडीएफसी, इन सब ने जो है वो किसानों को ऑनबोर्ड है जो कि क्या है ई रूपी वाउचर के तौर पे, और फंड भी डिस्बर्स कर, डिस्बर्स करना स्टार्ट है जो कि कर दिया है। आगे बात करते हैं वीआई को लेकर। वीआई का मतलब है वोडाफोन आइडिया। दोनों ने मिलकर जो है जियो एयरटेल को कम्पीट करना सोचा, लेकिन बिल्कुल भी कम्पीट नहीं कर पा रहे हैं, हालत बहुत खराब है। इसीलिए जो है वो अभी ये लोग अपना एफपीओ लॉन्च कर रहे हैं। बहुत बड़ा एफपीओ अट्ठारह हजार करोड़ रुपए का। अभी इंडिया का लार्जेस्ट एफपीओ का मतलब होता क्या है, समझ गए? तो इसको बोलते हैं हम लोग फॉलो अप पब्लिक ऑफर। क्या बोलते हैं? Follow on public offer. तो आज के टाइम पे हर मंथ जो है ना वोडाफोन और आइडिया के कस्टमर छोड़ के जियो और एयरटेल में जा रहे हैं। मैं खुद 10 साल से 15 साल से वोडाफोन का कस्टमर था। अभी 2-3 महीने पहले ही हमने, मैंने खुद ने एयरटेल के अंदर शिफ्ट किया है, क्योंकि वोडाफोन बहुत बुरे हालात थे, मतलब ना इंटरनेट चलता ना कॉल चलता। ऐसी स्थिति में आ चुके हैं हम लोग कि हमारे पास इंटरनेट तो फ्री है, हमारे पास मोबाइल फोन कॉल करने के भी लिए भी फ्री है, लेकिन कॉल लगता ही नहीं है। <laughs> मतलब ये कौन सा फ्री देना हुआ यार। आज के टाइम पे ऐसी स्थिति हो गई है कि कॉल करो तो दो बहुत बड़े टेंशन है जनता को, एक कि, कि कहीं रिकॉर्डिंग नहीं हो रही हो, दूसरा लोगों को भरोसा ही उठ गया है कॉलिंग के ऊपर से, टेलीकम्युनिकेशन पे से। दूसरा ये है कि कॉल करके हेलो हेलो करता रहेगा, थोड़ी देर बाद कट जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, इधर उधर हो जाएगा। लोगों ने WhatsApp पे कॉल करना चालू कर दिया है। मतलब इंडियन टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज को भरोसा ही नहीं रहा किसी को कि सब लोग WhatsApp पे कॉल कर रहे हैं एक दूसरे को, और WhatsApp major source of communication जो कि आज के टाइम पे बन चुका है। मतलब <laughs> ये भी बड़ी अजीब सी बात हुई नहीं कि पहले जहाँ पे कॉस्ट हुआ करती थी कॉल करने की, अभी वो कॉस्ट जीरो तो हो चुकी है, लेकिन वो सर्विसेज भी उसी तरीके से डिटोरेट हो चुकी है। जबकि कितने रुपए दे रहे हैं आज के, तीन सौ चार सौ रुपए तो हो ही गए मेरे ख्याल से जियो के पर मंथ के आज के, जो फिर से स्टार्ट हुआ था।
<laughs> तो यही बड़ा इंटरेस्टिंग काम हुआ है, नहीं? तो अभी वोडाफोन आइडिया की हालत बहुत ही खराब है। मैंने कितनी बार समझाया कि यार देखो मैं पंद्रह साल से काम में ले रहा हूँ, सही कर दो ये नेटवर्क मेरा। बोलते हैं कि नहीं सर नेटवर्क तो सही है। मैंने कहा तुम्हारे टावर के नीचे खड़ा हूँ एकदम, <laughs> मेरे घर के पास ही लगा हुआ है तुम्हारा टावर, <laughs> और अगर मेरे तुम्हारे टावर के नीचे काम नहीं हो रहा तो फिर कैसे काम होगा? तो फाइनली मुझे उनको टाटा बाय बाय जो कि करना पड़ा। एयरटेल कंपैरेटिवली बेटर है, है ना? तो एयरटेल ये जो कि कम्पीट कर पा रहा है, इलेक्ट्रल बॉन्ड में भी एयरटेल ने पैसा दिया है तो चलेगा एयरटेल, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आज नहीं तो कल सबको अंबानी जी के शरण में तो जाना ही पड़ेगा, एक एयरटेल ही बचा हुआ है वैसे भी। <laughs> चलो आगे बात करते हैं। अब ये अट्ठारह हजार करोड़ रुपए लेना चाह रहे हैं क्योंकि बहुत ज्यादा घाटे में है, कस्टमर हर महीने छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं। तो अब ये वापस से रिवाइवल के लिए क्या कर रहे हैं, पैसे रेज करने की कोशिश कर रहे हैं। आईपीओ का मतलब होता है जब सबसे पहले फ्रेश आप अपने कंपनी के शेयर लेके आते हो मार्केट में। एफपीओ का मतलब होता है जब आप एक बार ला चुके हो लेकिन वापस आपको पैसे की जरूरत है, तब कम कॉस्ट के ऊपर आप, आप फॉलो अप पब्लिक ऑफरिंग है जो कि आप करते हो, उसको कहते हैं। आईपीओ अनलिस्टेड कंपनी का आता है लेकिन एफपीओ लिस्टेड कंपनीज का आता है। समझ गए? ये पहला कैपिटल आप पब्लिक के थ्रू रेस करते हो, ये दूसरी बार या तीसरी बार है जो कि आप रेस करते हो। पहले वाले के अंदर जो है रिस्क हाई होता है, दूसरे वाले में रिस्क इतना ज्यादा नहीं होता, प्रेडिक्टेबल है कि कंपनी बड़ी है और कम कॉस्ट में अपना दे रही है। तो आप देख सकते हो सब जगह पे यही है, बारह रुपए का कॉस्ट था, अभी बारह इतने के ऊपर हुआ है, इससे भी कम के अंदर है जो कि अभी ये लोग अवेलेबल करवा रहे हैं। चालीस हजार तीन हजार करोड़ रुपए चाहिए इनको फोर जी कैपेसिटी अपनी बढ़ाने के लिए। आगे बात करते हैं नो कॉस्ट ईएमआई की। इसका आपका एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन बहुत जगह पे आप सुनते होंगे जब आप कोई शॉपिंग करने जा रहे हैं, कोई सामान खरीदने जा रहे हैं, सब जगह पे लिखा रहता है नो कॉस्ट ईएमआई। आपको लगता है चलो ठीक है, हजार दस हजार रुपए देने, एक एक हजार करके दस बार में दे देंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। आपको हमेशा ये समझना पड़ेगा जब नो कॉस्ट ईएमआई होता है तो क्या कोई दूसरे तरीके का कॉस्ट उन्होंने इन्वॉल्व किया है इंटरेस्ट को छोड़ के। कई बार ऐसा होता है कि आपके नो कॉस्ट के ईएमआई के अंदर कई प्रकार की फीस होती है जो कि आपको बताई नहीं जाती, जैसे कि for example processing fees, down payment की और आपके एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस। अगर आप चाहोगे कि मैं जल्दी लोन अपना क्लोज कर दूं तो आपको वो ऑप्शन भी नहीं मिलेगा, और जल्दी करोगे तो उसका भी नुकसान होता है कि आपको ज्यादा पैसे देने पड़ते हैं। तो ये नो कॉस्ट ईएमआई को हमेशा आप थोड़ा समझ के पढ़ के तभी नो कॉस्ट ईएमआई करवाया करो, वरना हमेशा लॉस में रहोगे। ठीक है, छोटी सी बात है। चलिए आगे बात करते हैं आरबीआई का फाइनेंशियल इंक्लूजन डिजिटल इनोवेशन। तो आरबीआई ने रिसेंटली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है जिसमें कई सारे चेंजेस है जो कि प्रमोट करें डिजिटल एक्टिविटी को बढ़ाने के लिए। आप कैश डिपॉजिट है जो कि करवा सकते हो आज के टाइम पे यूपीआई के माध्यम से। पहले तो आप कैश जो है वो एटीएम पे जाके आप अपने कैश करवाओगे, अभी आप यूपीआई से भी जो है वो कैश है जो कि अपने अकाउंट के अंदर डिपॉजिट करवा सकते हो। ऑप्शन है deposit cash at cash deposit machine, bank और एटीएम में यूपीआई ऐप के माध्यम से। तो थोड़ी सी अजीब सी बात है कि अगर मुझे यूपीआई किसी को करना है तो मैं उसके डायरेक्टली अकाउंट में करूंगा, मैं कैश यूपीआई के माध्यम से डिजिटल मनी वापस से डिजिटल कर रहा हूं, तो थोड़ा सा खैर काम में लेना बड़ा मुश्किल है, लेकिन जो भी है सुविधा तो खैर आई जाती है। <laughs> ठीक है। Allowing third app to access UPI for prepaid payment instrument. तो करंटली यूपीआई पेमेंट जो होते हैं ना, उसको आप, उसमें आपको वेब और मोबाइल ऐप चाहिए होती है, ओके, और पीपीआई इश्यूअर आपको पेमेंट जो भी है इंस्ट्रूमेंट उनसे आपको ऐप है जो कि अवेलेबल होती है। अब आप क्या थर्ड पार्टी यूपीआई ऐप भी काम में ले सकते हो यूपीआई पेमेंट करने के लिए, ये भी एक नया चेंज है जो कि किया गया है। थर्ड पार्टी ऐप जो भी आएगी आएगी वो देखेंगे। ऑलराइट, इसके अलावा आप सोशल सोवरेन बॉन्ड के अंदर जो है परमिट कर दिया है, जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर से बाहर के लोग वो आपको सोवरेन ग्रीन बॉन्ड में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। मोबाइल ऐप है रिटेल डायरेक्ट स्कीम के लिए, कई सारे रिटेल की डायरेक्ट स्कीम है, उसके लिए मोबाइल ऐप है जो कि लॉन्च किया गया। आगे बात करते हैं ओसीआई कार्ड की स्कीम को लेकर। तो जो भी भारतीय जो एनआरआई बन चुके हैं, इंडिया में नहीं रहते हैं, दूसरे देश के सिटीजनशिप ले चुके हैं, लेकिन भारतीय थे, उनके लिए कार्ड जारी करते हैं ओसीआई। कभी भी आ सकते हो, जा सकते हो, कोई वीजा की दिक्कत नहीं है, कितने दिन भी रह सकते हो सुविधा देने के लिए। बस ये है कि हमारे चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश यहाँ सबसे नहीं होने चाहिए वो। बाकी मान लो कोई सऊदी में सेटल हो गया, अमेरिका, यूएस, यूके कहीं पे भी सेटल हो गया, तो वो इंडिया में कभी भी आ सकता है, उसको ओसीआई कार्ड देते हैं, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया। अभी हमने क्या किया है कि ये ओवरसीज का जो कार्ड है वो फिजी में रहने वाले भारतीय और दूसरे सरीनेम जो कंट्री है यहाँ पे रहने वाले भारतीयों के लिए भी हमने एलिजिबिलिटी ओसीआई की कर दी है। पहले फोर्थ और सिक्स जनरेशन के जो लोग हैं ना, इन कंट्री में जो रहते हैं, जो भारत चार जनरेशन पहले जो है इन कंट्री में चले गए, उनके बच्चों को भी हमने ओवर ओसीआई कार्ड देने का फैसला किया है। ठीक है, तो ये देखोगे आप, ये फिजी है, है ना, और इसी के अंदर आपके छोटे छोटे से आइलैंड कंट्रीज है, सरीनेम और ये सब, तो उन सबको हमने अलाउ कर दिया है। ओसीआई कंट्री के अंदर क्या है कि 1950 के बाद अगर कोई भारत में सिटीजन रहा है उसको मिलता है, उसके बच्चों को मिलता है, है ना। सेवन सेक्शन ए जो यूज करते हैं जिसमें एलिजिबल होते हैं पेरेंट, ग्रैंड पेरेंट्स, बस ये है कि पाकिस्तान बांग्लादेश में वो नहीं रहने चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं, प्रवासी भारतीय दिवस 2005 के अंदर ओसीआई कार्ड स्कीम है जो कि हमने लॉन्च करी थी ताकि लोगों को आ, वापस से बुला सके कंट्री में। लिमिटेशंस क्या है, वोट नहीं कर सकते, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन नहीं ले सकते, गवर्नमेंट जॉब नहीं ले सकते, एग्रीकल्चर लैंड है जो कि वो परचेज नहीं कर सकते हैं, कभी भी आ जा सकते हैं, कोई उसके अंदर दिक्कत नहीं है, है ना, ये सब उनको सुविधा अवेलेबल है। चलिए क्यूरेटिव पिटिशन की बात करते हैं। देखो क्यूरेटिव पिटिशन होती क्या है, ये लास्ट तरीका होता है जब आप कोई फैसला सुप्रीम कोर्ट से सुनवाना चाहते हो। तो सुप्रीम कोर्ट ने कोई जजमेंट दे दिया, हो गया फाइनल, बात खत्म हो गई। लेकिन एक और तरीका है जब आप सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को फिर से बदल सकते हो, समझ गए कैसे, कि आप क्यूरेटिव पिटिशन लगा दो, सुप्रीम कोर्ट खुद के जजमेंट को वापस से एनालिसिस करता है क्यूरेटिव पिटिशन के अंदर, और उसको लगता है कि यार पिछले वाले के अंदर लूप होल था तो उसको सही करके वो वापस से फैसला सुना देता है, उसी को क्यूरेटिव पिटिशन कहते हैं। बस यही चीज मुझे आपको समझानी थी। दिल्ली मेट्रो का एक अभी जजमेंट था, उसके अंदर ये हुआ था, तो है ना, संविधान में प्रिस्क्राइब नहीं है, लेकिन एक तरीके से क्यूरेटिव पिटिशन जो एक तरीके से तरीका माना जाता है कि सुप्रीम कोर्ट भी अपने आप को करेक्शन करता है। तो ये जो सबसे पहले जो ये कॉन्सेप्ट आया था, ये रूपा अशोक वर्सेस अशोक हुरा एक केस है 2002 में, उसके अंदर इसके बारे में चर्चा है जो कि करी गई थी। आगे बात करते हैं ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स को लेकर। तो 2023 में हमारे देश में 67 यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स है जो कि बने, उससे पिछले देश में 68 बने थे। पूरी दुनिया में थर्ड ग्लोबल है हम लोग, यूएसए और चाइना के बाद में, जहां पे सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स बने, जिसका मतलब होता है 8000 करोड़ की जो कंपनी बन जाती है उसको यूनिकॉर्न कहते हैं। वन बिलियन डॉलर, 8000 से भी ज्यादा मान के चलो, 82,000, 82 के दो डॉलर हो चुका है ना आज के टाइम पे, 82 83। तो हमारे यहाँ पे एरोस्पेस और स्पेस टेक के अंदर अभी बहुत कमी है, है ना, यहाँ पे हमारे पास ज्यादा इन्वेस्टमेंट और ज्यादा कंपनीज नहीं है, लेकिन बाकी सब के अंदर हमने काफी ठीक ठाक परफॉर्म किया है। ओके, चलिए, एली ली करके उसने ये वर्ड कॉइन किया था यूनिकॉर्न, है ना, 2013 के अंदर। चलिए ठीक है, तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन और होपफुली आपको सबको समझ में आया होगा, है ना। कल हम लोग सुबह 9 बजे क्लास करेंगे जिसमें पूरे वीक के करंट अफेयर के महत्वपूर्ण सवाल है जो कि हम लोग कवर करेंगे। ठीक है गाइस, आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, good bye and have a nice day.